Hello friends, welcome to my YouTube channel. My name is Dharmendra Shukla. भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के गठन के बाद वो समय आया जब भारत को पहली बार किसी नेशनल टीम के खिलाफ क्रिकेट खेलने का मौका मिला। वो टाइम था सन उन्नीस सौ बत्तीस, नाइनटीन थर्टी टू। यहां पर भारत को England के विरुद्ध एक टेस्ट मैच खेलने का मौका मिला। हालांकि भारत इस टेस्ट मैच को एक सौ अट्ठावन रनों से हार गया। इस टेस्ट मैच के लिए भारत के कप्तान थे CKNayudu सर। कारण ये थे कि भारतीय टीम बैटिंग में उतनी महारथी नहीं थी जितनी कि England की टीम थी। इस इन चक्करों में टीम इंडिया रनों का इस अंबार नहीं लगा पाई। धीरे धीरे समय बढ़ता जा रहा था और वो समय आ ही गया जब आखिर भारत एक आजाद देश बन गया और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत अंग्रेजों की गिरफ्त से आजाद हुआ। इसके बाद भारत को एक पहली श्रृंखला खेलने का मौका मिला एक आजाद IndianCricket के रूप में, और ये पहली श्रृंखला भारत को खेलने के लिए जो टीम मिली वो थी उस समय की चैंपियन टीम ऑस्ट्रेलिया, और उस चैंपियन टीम के कप्तान थे सर DonBradman, जिनके किस्से आप सभी लोगों ने सुने होंगे। वो वर्ल्ड के सबसे बेहतरीन बैट्समैन माने जाते थे उस समय में, और उनका बैटिंग एवरेज तो जब वो रिटायर हुए तब वो था निन्यानवे पॉइंट नौ चार। तो उस टीम से जब भारत को वो श्रृंखला खेलने का पहला मौका मिला तो भारत वो पांच मैचों की श्रृंखला को चार जीरो से हार गया। हालांकि भारत ने एक टेस्ट मैच को ड्रा भी करवाया, लेकिन यह भारत को एक तरीके से व्हाइट वॉश ऑस्ट्रेलिया ने दिया। भारत ऑस्ट्रेलिया से चार जीरो से टेस्ट श्रृंखला हारा ही था कि उन्नीस सौ अड़तालीस ये वो समय आया जब भारत को भारत की जमीन पे ही वेस्टइंडीज के खिलाफ एक टेस्ट श्रृंखला खेलने का फिर से मौका मिला। पांच मैचों की श्रृंखला में भारत ने काफी उम्दा प्रदर्शन किया और इस टेस्ट सीरीज में भारत ने चार मैचों को ड्रॉ कराया और लेकिन सीरीज के एक भी मैच जीत नहीं पाया और सीरीज एक जीरो से हार गया। हालांकि भारत ने अपने क्रिकेट के लेवल को काफी बढ़ा लिया था इन दिनों तक, और इसके बाद वो समय दूर नहीं है जब भारत अपनी पहली टेस्ट विजय हासिल करेगा।
उन्नीस सौ बावन ये वो समय था, ये वो दिन था जब भारत ने England के खिलाफ मद्रास कैलकाटा में एक टेस्ट मैच खेला और यहाँ पर भारत ने ये टेस्ट मैच जीता। तो ये भारत का ओवरऑल चौबीसवां मैच था जिस मैच में भारत ने पहली टेस्ट जीत हासिल करी। उसी साल भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ भी एक टेस्ट श्रृंखला खेली और उस श्रृंखला को दो जीरो से जीत लिया। तो इस तरीके से भारत ने टेस्ट मैच जीतने के मिशन का शुभारंभ किया। इस तरीके से भारत धीरे धीरे अपने आप को मजबूत करता जा रहा था। इन श्रृंखला में जो भारत के कप्तान थे वो थे लाला अमरनाथ। वो अपने समय के बहुत ही धुरंधर बैट्समैन और धुरंधर ऑलराउंडर माने जाते थे। उसी समय आया सन उन्नीस सौ छप्पन, जब भारत को न्यूजीलैंड के खिलाफ एक टेस्ट सीरीज खेलने का मौका मिला और भारत ने न्यूजीलैंड को भी धूल चटा दी। इस तरीके से भारत धीरे धीरे कदमों से जीत की तरफ अग्रसर होता जा रहा था और इस तरीके से भारत ने बहुत सारी सीरीज खेलना स्टार्ट किया।